Good morning students, welcome in the class eight. जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हम लोग वीडियो देख रहे हैं हमारा कक्षा आठवीं का, और हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है बेटा chapter number seven, that is variation. Okay, variation में अभी तक हमने जो पोर्शन देखा हुआ है जिसमें हमारा प्रैक्टिस सेट 7.2 का सिक्स एग्जाम्पल मैंने होमवर्क दिया था। Let's start problem number six. So x varies inversely as y when x is equal to 15 then y is equal to 10. If x is equal to 20 then y is equal to question mark. तो यहाँ पे बेटा कौन सा Variation दिया है वो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे x is inversely proportional to y. Therefore आपको पता है x is equal to क्या होगा बेटा, k upon y. Okay, k upon y हो जाने के बाद आपको यहाँ पे वैल्यू मिल रही है k is equal to x into y. अब आपको पता है कि x यहाँ पे, हियर आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं here x is equal to 15 and y is equal to 10 and therefore k is equal to 15 into 10 is equal to आपका आंसर आता है यहाँ पे 150. ओके, तो x is equal to 150, uh, sorry, k is equal to 150 answer मिलने के बाद आप लोग डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं if x is equal to 20 then y is equal to question mark and therefore, uh, x into y ये वाले इक्वेशन में हम लोग डायरेक्टली वैल्यू रखते हैं। Therefore, uh, 150 is equal to 20 into y, therefore y is equal to 150 upon 20. Y यानी कि क्या होगा बेटा, सामने की संख्या बटे बाजू की संख्या, यानी कि one one fifty upon twenty is equal to y is equal to आपका आंसर आता है यहाँ पे zero and zero get cancel, यानी कि fifteen upon two is equal to आपका आंसर यहाँ पे मिल आता है बेटा seven point five and it is our final answer. Okay, तो यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट होता है। अब चलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट पोर्शन की तरफ, वो है time work and speed. Okay, तो अब ये जो नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट आने वाला है हमारा प्रैक्टिस सेट 7.3, ये डिपेंड्स ऑन टाइम वर्क और स्पीड के ऊपर आधारित होगा। इसके रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स आपको यहाँ पे दिए गए हैं, ये एग्जांपल्स आप लोग पढ़िए, चेक करिए, इसके आधार पर आपको ये प्रॉब्लम्स किस तरह से सॉल्व किए गए हैं इसकी एक थोड़ी सी आइडिया आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो यहाँ पे जो यहाँ पे हमारे पास जो प्रैक्टिस सेट 7.3 दिया गया है, ये प्रैक्टिस सेट 7.3 में ये जो फर्स्ट प्रॉब्लम है, which of the following statement are of inverse variation, ये हम लोग एक बार, अ, चेक कर लेते हैं। इनमें से इनवर्स Variation के प्रॉब्लम्स कौन से हैं और डायरेक्ट Variation के प्रॉब्लम्स कौन से हैं, ये हम लोग को यहाँ पे लिखना है और उसके बाद हम लोग बाकी के प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो let's start practice set 7.3।
तो students, let's start practice set 7.3। यहाँ पे हमने फर्स्ट प्रॉब्लम लिख लिया, which of the following statement are of inverse variation. यहाँ पे फर्स्ट नंबर लिखा हुआ है number of workers on a job and time taken by them to complete the job. मतलब हमने अपने जॉब पर नंबर ऑफ वर्कर्स रखे हुए हैं और उनको लगने वाला समय जो होगा, कंप्लीट द जॉब कंप्लीट करने के लिए सबका समय एक जैसा हो सकता है क्या? मतलब जैसे नंबर हम लोग इंक्रीज करेंगे तो उनको कंप्लीट करने के लिए, वो जॉब कंप्लीट करने के लिए समान समय लगेगा क्या? मान लीजिए कि आज मैंने दो वर्कर्स रखे हैं और उनका जॉब कंप्लीट हो रहा है कल, ठीक है, तो, अ, जितना समय लगेगा, ठीक है, उतना ही यदि मैंने चार वर्कर्स मैंने, अ, कल रखे और उनका समय होगा परसों कम, वो कंप्लीट, तो उनको लगने वाला समय एक जैसा हो सकता है क्या? कम ज़्यादा हो सकता है। तो इसके लिए निश्चित हम लोग कोई, मतलब, अ, हमारा कंक्लूजन नहीं बता सकते। इसलिए ये जो फर्स्ट सेंटेंस होगा वो होगा बेटा बेटा हमारा, अ, इनवर्स Variation, ठीक है। ये जो इक्वेशन आपको दिया गया है, ये, ये इक्वेशन आपको आपका Variation बता रहा है, ये इक्वेशन होगा हमारा इनवर्स Variation। तो let's write down question number 2। तो यहाँ पे question number 2 is number of pipes of same size to fill a tank and the time taken by them to fill the tank. अब देखिए बेटा, बहुत सारे पाइप्स, मान लीजिए कि हमने पा-, पाँच पाइप्स लिए, अम, जो कि सेम साइज के हैं, ठीक है, और उसको हमें उसके आधार पर हमको टैंक को फिल करना है और इसके लिए लगने वाला समय जो होगा वो भी, अ, time taken by them to fill the tank, मतलब इसमें दो Variation, अ, दिए गए हैं, number of pipes, uh, and time taken, ये दोनों एक दूसरे के साथ, अ, कैसे वेरीज होंगे, डायरेक्टली होंगे या इन्वर्सली होंगे, ये आपको पूछा गया बेटा। तो मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि हमें यहाँ पे फिल द टैंक वाली कंडीशन आपको दी गई है, ठीक है। अब भले ही ये पाइप जो है वो नंबर ऑफ साइज जो है उनका सेम है, परंतु उसको लगने वाला जो समय होगा वो अलग हो सकता है, क्योंकि पानी का जो प्रेशर है वो कम ज़्यादा हो सकता है बार बार। तो कभी-कभी ये पाँचों पाइप, अ, आधे घंटे में फिल हो या फिर कभी-कभी, अ, एक घंटा भी लग जाए, है ना। तो ये प्रोपोर्शन इसका हम लोग कंक्लूजन इसका करेक्ट क्लियरली नहीं बोल सकते कि जितना, जितने समय में ये पाइप, अ, फिल हो रहे हैं उसको लगने वाला, अ, समय एक जैसा ही है, वो तो अलग-अलग हो सकता है। इसलिए यहाँ पे हम लोग क्लियरली बोल सकते हैं कि ये भी इक्वेशन जो होगा वो इनवर्स Variation का ही होगा। ओके, तो let's write down question number 3 then. Okay, अब तीसरे इक्वेशन को लिखते हैं।
तो next question is petrol fill in the tank of vehicle and its cost. अब देखो बेटा, अगर पेट्रोल की फिल टैंक फिल करने की बात अगर टाइम से होती तो क्लियरली हम लोग बोल सकते हैं कि ये इनवर्स Variation है, लेकिन इसकी कॉस्ट के साथ है, मतलब जितना पेट्रोल भरेंगे उतनी कॉस्ट लगेंगी, कम पेट्रोल भरा तो कम कॉस्ट लगेंगी, ज़्यादा पेट्रोल भरा तो ज़्यादा कॉस्ट लगेंगी। तो क्लियरली हम लोग इसको बोल सकते हैं कि हाँ, ये जो इक्वेशन है ये हमारा डायरेक्ट Variation को कंक्लूड करता है, शो करता है। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं हमारे फोर्थ प्रॉब्लम की तरफ। So the question number four is area of circle and its radius. मतलब एरिया ऑफ सर्कल और रेडियस के बीच में Variation आपको यहाँ पे बताना है। मतलब जितना एरिया ऑफ सर्कल, मान लो कि यहाँ पे मैंने छोटा सा सर्कल ड्रॉ किया तो उसका रेडियस भी छोटा ही होगा। मान लो अगर मैंने यहाँ पे बड़ा सर्कल यहाँ पे ड्रॉ किया तो उसका रेडियस जो है बीच वाले मध्य में से उसके लाइन तक, वो एरिया जितना ज़्यादा होगा उतना रेडियस ज़्यादा होगा। तो छोटा सर्कल और बड़े सर्कल में ये बात समझ में आई आ रही है कि छोटा सर्कल, छोटा सर्कल का एरिया तो इसका रेडियस स्मॉल और बड़ा सर्कल का एरिया तो उसका रेडियस लार्ज, यानी इसका मतलब ये होगा कि ये दोनों डायरेक्ट Variation आपको शो कर रहे हैं। मतलब कम एरिया तो कम रेडियस और ज़्यादा एरिया तो ज़्यादा रेडियस। ओके, तो इस तरह से हम लोग ये चारों एग्जाम्पल हमने यहाँ पे सॉल्व किए हुए हैं। अब हम लोग हमारे दूसरे प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं, जो कि दूसरा प्रॉब्लम आपको टेक्स्ट बुक में दिया गया है, वो है बेटा if 15 workers can build a wall in 48 hours, मतलब 15 वर्कर जो है वो एक दीवार जो है वो 48 घंटे में बनाते हैं। ठीक है, 15 वर्कर एक दीवार को बनाने के लिए 48 घंटे लगते हैं। तो how many workers will be required to do the same work in 30 hours. अगर यही कार्य मतलब यही कार्य मतलब हमको एक दीवार बांधनी है और उसको हमें 30 आवर्स में कंप्लीट करना है, मतलब 30 घंटे में उसको कंप्लीट करना है, तो यहाँ पे वर्कर की संख्या हम लोग को कम करनी पड़ेगी या बढ़ानी पड़ेगी बेटा? सोचो, कम करनी पड़ेगी या बढ़ानी पड़ेगी? करेक्ट, हम लोग को संख्या बढ़ानी पड़ेगी। तो ये जो इक्वेशन है, ये इक्वेशन सीधा सीधा आप लोग को यहाँ पे बता रहा है कि 15 वर्कर्स के लिए 48 घंटे, तो यहाँ पे अगर संख्या बढ़ा दी, मान लीजिए कि 30 वर्कर्स हमने यहाँ पे रख लिए, तो उसके लिए लगने वाले घंटे भी यहाँ पे कम हो जाएँगे। तो यहाँ पे वर्कर्स बढ़े तो घंटे कम हो गए, मतलब ये जो सीधा सीधा ये जो Variation है, ये कौन से Variation में आता है इक्वेशन? इनवर्स Variation में, करेक्ट। तो इनवर्स Variation से इसको हम, हम लोग सॉल्व करेंगे। So here I have write, uh, written an example of question number 2 is if 15 worker can build a wall in 48 hours, how many workers will be required to do the same work in 30 hours? तो यहाँ पे solution हम लोग ने लिखा हुआ है बेटा। Solution में मैं आपको डायरेक्टली यहाँ पे बता रहा हूँ कि let X and Y be the workers and time taken by them respectively. मतलब x जो है वो नंबर ऑफ वर्कर्स है और y जो है वो टाइम टेकन है बेटा। तो हम लोग डायरेक्टली यहाँ पे बोल सकते हैं कि x is inversely proportional to y, मतलब इस तरह से हम लोग इनवर्स प्रोपोर्शन लिखेंगे। और जैसे कि आपको पता है x is equal to क्या होता है बेटा यहाँ पे k upon y, where k is constant of variation. Okay, अब इसके सामने हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं when x is equal to 15, y is equal to 48। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे बेटा, k की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। Therefore k is equal to आप लोग को क्या मिल रहा है, x into y मिल रहा है। तो हम, हम लोग k, अ, x और y की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो हमें k की वैल्यू मिल जाती है 15 into forty eight is equal to, multiplication करने के बाद आपको यहाँ पे आंसर आता है बेटा 720। तो k is equal to 720 यहाँ पे आपको आंसर मिल गया है। इफ, अब हम लोग डायरेक्टली लिखेंगे if x is equal to, uh, x is equal to, देखिए क्वेश्चन में आप लोग को बोला गया है कि how many workers will be required, मतलब x is equal to question mark है and y is equal to 30 hours आपको यहाँ पे दिया गया है। Uh, therefore k is equal to x into y ये कंडीशन है, तो k की वैल्यू आप लोग यहाँ पे पुट करेंगे, k is equal to 720, x को हम लोग जैसे कि वैसे रखेंगे, y is equal to 30 रख लेते हैं। Therefore x is equal to क्या होगा, सामने की संख्या बटे बाजू की संख्या, यानी कि 720 अपॉन 30, 0 0 गेट कैंसल, तो seven, uh, seventy two divide by three is equal to आपका आंसर आता है बेटा यहाँ पे 24 and x is equal to 24। तो 24 क्या हो गया यहाँ पे, therefore 24 workers are required to build a wall in 30 hours। मतलब 24 वर्कर से वही दीवार जो है वो 30 घंटे में बन जाएगी और बना लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया बेटा हमारा क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व। ओके, तो इसी तरह से आपको अपनी पक्की कॉपी में ये प्रॉब्लम जैसे कि वैसे उतार लेना है। अब इसके बाद में जो आने वाला नेक्स्ट प्रॉब्लम है बेटा वो है क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है। ये जो क्वेश्चन नंबर 3 है, ये क्वेश्चन नंबर 3 आपको सॉल्व करके देखना है, जो कि ये मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ। ये सिंपल सा प्रॉब्लम है, 120 bag of half litre milk can be filled by a machine within three minutes. मतलब 120 बैग जो है जिसमें हाफ लीटर मिल्क हमको भरनी है मशीन द्वारा, ठीक है। मशीन, ये जो बैग्स आते हैं ना, मशीन मशीन से फिल होते हैं बेटा, ये जो अमूल मिल्क वगैरह आता है या हल्दीराम का मिल्क आता है, ऐसे 120 बैग हैं आधे आधे लीटर के, उनको मशीन द्वारा फिल करने से तीन मिनट लगते हैं। तो यदि ऐसे एक हज़ार एक हज़ार आठ सौ बैग्स हैं, one thousand eight hundred bags हैं, उनको कितना समय लगेगा, ये सवाल पूछा गया है, ठीक है। तो मशीन तो एक जैसी ही वर्क करती है, तो 120 बैग के लिए अगर तीन मिनट है तो 1800 बैग के लिए उससे ज़्यादा समय लगेगा। मतलब ये जो एग्जांपल है ये वो डायरेक्ट Variation का प्रॉब्लम है। डायरेक्ट Variation के प्रॉब्लम का यूज़ करके आप लोग डायरेक्टली इसको सॉल्व कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से आप लोग इसे, आप लोग मुझे सेंड करिए, सॉल्व करके पर्सनली व्हाट्सअप पे मुझे सेंड करिए। तब तक नेक्स्ट प्रॉब्लम यहाँ पे मैं होमवर्क लिख रहा हूँ यहाँ पे। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे होमवर्क लिखा है मैंने, question number three, 120 bag of half litre milk can be filled by machine within three minute, find the time to find such one hundred, one thousand eight hundred bags. ठीक है, तो आशा करता हूँ आप लोग अपना खुद का ख्याल रखेंगे। अगले वीडियो में तुरंत मिलते हैं, तब तक take care, bye, thank you.